India Pakistan के बॉर्डर पे ये जो जगह है ना, इसकी बड़ी ज़्यादा मान्यता है और मुझे लोगों ने सजेस्ट किया था कि आप यहाँ पे जाके वीडियो बनाइए, तो इस वीडियो को लाइक कर देना। आपकी सजेशंस पे मैं वीडियो बना रही हूँ।
कुछ जगहें ऐसी होती है जहाँ पे लोगों की काफ़ी ज़्यादा आस्था है और वो जगह मैटर नहीं करता कि कहाँ पे है, बॉर्डर में है या फिर कहीं और पे है। वहाँ पे लोग दूर दूर से आते हैं, जैसे कि पाकिस्तान से भी वहाँ लोग आते हैं और इंडिया से भी वहाँ लोग जाते हैं। तो उसी जगह पे हम जाने वाले हैं आज, तो चलिए हमारे साथ।
क्योंकि ये जगह India Pakistan के बॉर्डर सांबा में है, यहाँ पर लोगों ने ना अपने घर ज़मीन के अंदर भी बना के रखे हैं, लेकिन मैं वो वीडियो में ला नहीं पाई, उसके लिए सॉरी। क्योंकि यहाँ जून महीने में मेला लगता है, इसलिए वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रश था, जैसे कि आप शंभू में होता है ना वैसे ही काफ़ी, क्योंकि आप जैसे कि देख ही पा रहे होंगे इतनी गाड़ियाँ लगी, आपको इससे ही अंदाज़ा हो गया होगा कि कितना रश है। मतलब कुछ लोग तो गाड़ियाँ नहीं भी लेके आते हैं। और ये जो एरिया ना, ये क्योंकि बॉर्डर पे है तो आर्मी वाले इस एरिया पे मतलब ये आयोजन करते हैं। जगह जगह पे पानी लगा हुआ, शबीलें लगी होती है। तो baba chamliyal की इतनी ज़्यादा मान्यता है ना कि पाकिस्तान में भी सात दिन से ज़्यादा मेला चलता ही रहता है।
धूप भी काफ़ी सारी है, जैसे कि ये देखो कहाँ बैठे हैं।
तो लो जी, हम पहुंच गए baba chamliyal के दरबार में। पाकिस्तान में baba chamliyal जी को, जिनका असली नाम दलीप सिंह जी है, बाबा शहीद सिंह भी बोला जाता है। तो आपको वहाँ पे बहुत सारी आर्मी और पुलिस भी दिख सकती है, क्योंकि ये ऑब्वियसली एक बॉर्डर एरिया है, तो सिक्योरिटी रीजंस के कारण तो हर रिलीजन के लोग यहाँ पे आते हैं। नॉर्मली यहाँ थर्सडे और मंडे को रश होता है, जबकि आज इधर मेला लगना था इसलिए रश है यहाँ पे। और यहाँ पे लिखी हुई है इनकी हिस्ट्री, जो कि वीडियो में मैं आगे बताऊंगी भी आपको। बाकी ये वीडियो मैंने कल ही चढ़ा देनी थी, जैसे कि आप बोल रहे हो, लेकिन मेरे गले में काफ़ी ज़्यादा दर्द थी तो इसलिए मैं ये वीडियो एडिट नहीं कर पाई। तो सुबह सुबह पाकिस्तान के लोग यहाँ baba chamliyal पे चादर चढ़ाने आते हैं। ऐसा माना जाता है कि 300 साल पहले baba chamliyal जी Sharbat और Shakkar देकर लोगों के चर्म रोग ठीक कर देते थे। और मैं आपको बता दूं, चर्म रोग होते हैं स्किन प्रॉब्लम्स।
तो उस टाइम पे India Pakistan का बंटवारा नहीं हुआ था, यहाँ पे सारे धर्मों के लोग उनके पास आते थे और ऐसा मान्यता है कि उनकी किसी के साथ मतभेद होने के कारण किसी ने उनका गला काट दिया। और ऐसा भी माना जाता है कि वो फिर भी अपने घोड़े पे लड़ते रहे, लेकिन जब उनको बाद में पता चला कि उनका सर अलग हो चुका है तो उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। और भी काफ़ी ज़्यादा मान्यताएं और कहानी है इस जगह से रिलेटेड। अगर मेरे से कोई गलती हो जाए कहानी में तो सॉरी। और एक और कहानी ऐसे बोली जाती है कि एक मालिक था, मतलब उसके पास घोड़ा था, जो घोड़ा था वो बूढ़ा हो चुका था और उसको काफ़ी लग चुकी थी। तो मालिक ने सोचा कि अब ये घोड़ा तो वैसे भी बूढ़ा हो चुका है और उसको लग भी चुकी है, तो उसने उसको वहीं पे छोड़ देने का निर्णय लिया और उसने उसको वहीं पे ऐसे ही छोड़ दिया। जो घोड़ा था क्योंकि उसको लगी थी, उसको काफ़ी दर्द हो रही थी, तो वो रेंगता रहा और अपने आप को मिट्टी में लपेट लिया। और जब उसको प्यास लगी तो उसने इधर का शरबत ग्रहण किया। तो वो 21 दिन वहीं पे रहा घोड़ा और उसको मतलब कि जब 21 डे हो गए और वो घोड़ा बिल्कुल ठीक ठाक हो गया तो वो चला गया अपने मालिक के पास और मालिक भी हैरान हो गया। तो जैसे कि आज यहाँ मेला लगा है तो यहाँ पे लंगर भी लगा है, यहाँ पे लोगों को प्रसाद भी दिया जा रहा है। और आप रश देख पा रहे होंगे, रश इसलिए क्योंकि यहाँ पे लोगों की मान्यता है, श्रद्धा है और यहाँ पे लोग वॉलेंटियर भी कर रहे हैं, यहाँ पे लोग मतलब कि लंगर में भी वॉलेंटियर बने हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ की जो मिट्टी है उसको Shakkar कहा जाता है और यहाँ का जो ये जैसे ये कुआं है ना, इसके पानी को शरबत कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि कोई भी प्रॉब्लम होती है ना स्किन से रिलेटेड, वो ठीक हो जाती है इसको पीने के बाद। यहाँ की मिट्टी को यानी Shakkar को शरबत के साथ मिक्स करके मतलब अपने शरीर पे लगाया जाता है और 21 दिन तक ये चीज़ की जाती है। ऐसा माना जाता है कि लोग काफ़ी काफ़ी दूर से आते हैं, पंजाब से भी आते हैं, क्योंकि उनका मानना ये है कि वो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में भी गए, बहुत जगह गए, लेकिन उनका अच्छे से इलाज नहीं हो पाया और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, जबकि इधर आके उनका मतलब कि आराम पड़ गया स्किन प्रॉब्लम से। लेकिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा परहेज़ भी करना पड़ता है अगर आप यहाँ की मिट्टी और वो लगाएं, जैसे कि कुछ परहेज़ में आ जाता है कि आप मंजे के ऊपर नहीं सो सकते, आप बाल नहीं काट सकते और काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो जबकि आपने यहाँ के दर्शन भी कर लिए हैं और इस वीडियो को लाइक भी कर ही दिया होगा, तो हम चलते हैं मेले की तरफ और आपको दिखाते हैं कि मेला कैसा लगा हुआ है यहाँ पे। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जगह जगह पे छबीलें लगी हुई है पानी आप, क्योंकि गर्मी काफ़ी थी लेकिन हवा अच्छी चल रही थी, तो लक बाई चांस गर्मी से भी इतनी राहत मिल गई है।
यहाँ पे काफ़ी सारे झूले लगे थे, जैसे कि jammu में लगते हैं वैसे ही काफ़ी सारे झूले लगे थे। और ये जो मेला है ना, ये जून में लगता है, जैसे कि अभी ट्वेंटी थ्री जून को लगा था। तो ऐसे भी आप ऐसे भी जा सकते हैं। यहाँ पे पाकिस्तान के लोग भी आते हैं। तो आप सोच पा रहे होंगे कि इतनी दूर से दूसरी कंट्री से लोग आते हैं यहाँ पर दर्शन करने, तो आप तो आ ही सकते हैं। और यहाँ पे India Pakistan का बॉर्डर है और लोग यहाँ पे बॉर्डर बॉर्डर को देखने भी आते हैं बड़ी बड़ी दूर से। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि चीज़ें भी सस्ती थी, जैसे कि ये गिलास था पंद्रह रुपये का और काफ़ी बड़ा गिलास था मतलब जूस का, जबकि यही बीस रुपये का jammu में पेपर के गिलास में छोटा सा मिलता है, मतलब कि इसमें क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा कम होती है। तो क्योंकि यहाँ पर खेत होते हैं तो इसलिए मेले के लिए जगह भी काफ़ी ज़्यादा थी, तो काफ़ी ज़्यादा दुकानें थी यहाँ, jammu से भी ज़्यादा दुकानें थी और झूले भी बड़े सारे लगे थे। तो अगर कोई इस झूले पे बैठे ना तो मैं उसको ये सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप बैठोगे ना जब, तो बिल्कुल बीच में मत बैठना, क्योंकि दोनों की दोनों सीटों में काफ़ी ज़्यादा गैप हो जाता है, तो गिरने का डर रहता है। तो बीच से थोड़ी पीछे बैठ सकते हो। तो फिर कुछ लोग लड़ने भी लग पड़ते हैं, मुझे नहीं पता क्यों लड़ रहे हैं, मैं किसी की साइड नहीं दे सकती, क्योंकि जो झूले पे चढ़ता है वो दो थोड़ी देर बाद बोल देता है कि मुझे उतारो। तो अगर ऐसे सबको उतारते रहें तो झूले वालों को भी परेशानी होगी, लेकिन अगर नहीं उतारा तो किसी को मेडिकल प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैं कुछ नहीं, किसी की साइड नहीं लूँगी। लेकिन मैंने एक चीज़ ली वहाँ से, जैसे कि ये शीशा इसी दुकान से ली, मतलब काफ़ी मुझे डिज़ाइनर लग रहा था। शीशा नहीं है वैसे, ये की चेन के लिए है। मेरे पापा बोलते ये देख, बट मैंने लिया एक साइकिल वाला, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। और मुझे कोई पूछे ना, काफ़ी सस्ते थे, क्योंकि अगर आप शिवखोड़ी, पटनी टॉप jammu में लोगे ना, काफ़ी ज़्यादा महंगा मिलेगा। यहाँ पे मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिल गया, अमेज़ोन पे भी शायद महंगा ही मिले। तो किसी ने हमें बुढ़िया दा बेड़ा एक जगह है वहाँ पे जाने के लिए भी रिकमेंड किया था, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं बचा, लेकिन अगली बार कोशिश करेंगे पूरी।